हाय एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे and welcome to my new vlog. Morning के 8:30 के आसपास का टाइम था और ये सारी प्रिपरेशन मैंने करके रख दी थी। सोया चंक्स मैंने सोक कर दी थी, अनियंस कट कर दिए थे, मिर्ची कट कर दी थी, आलू वगैरह कट कर दिए थे और यहाँ पे गार्लिक ऊपर रखे हुए थे तो वो भी मैंने यहाँ साइड में लगा दिए थे। तो ये सारी प्रिपरेशन ना मैंने करके रख दी थी क्योंकि मेरे को अभी बनाने थे राइस, पुलाव बनाने थे जो ये चंक्स और आलू वगैरह डाल के बनते हैं ना वो वाले। तो राइस भी मैंने यहाँ पे अच्छे से वॉश करके रख दिए थे। थोड़ी सी प्रिपरेशन मैंने कहा एकदम से कर लेती हूँ फटाफट, तो फिर फटाफट बन जाता है। एक्चुअली आज मनीष को ना जल्दी निकलना था, ऐसा कोई प्लान था नहीं, बट उन्होंने सडन बोला कि मेरे को अभी निकलना है थोड़ी देर में, तो फिर मेरे को समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या बनाऊँ। और हाँ, मॉर्निंग में ना ये आटा मैंने अभी दिखाया ना, उसके बारे में बताना भूल गई। मॉर्निंग में आज बेटू को ना मैंने परांठा बना करके दिया था। आज उसका कुछ घर लेके जाने का मन नहीं था। शाम को उसने बोला था कि कल ना रात को मैंने आलू की सब्ज़ी बनाई थी, आलू और साथ में चंक्स थे, तो उसने बोला था कि मैं मॉर्निंग में ना इसकी आज जो सब्ज़ी बच जाती है ना उसको मैं आटे में लगा देती हूँ और मॉर्निंग में ना अनियंस डाल करके इस तरह से बना देती हूँ पराठे, तो उसको बहुत अच्छे लगते हैं, वो लेकर के जाती है। और उसके बाद फिर यहाँ पे ऑयल डाला था, ऑयल में मैंने जीरा डाला, इलायची डाली, तेज़पत्ता डाला, थोड़ी सी मैंने एक दो दो चार दाने की वो जो काली मिर्च होती है ना गोल गोल वो वाली वो डाली। उसके बाद फिर मैंने अनियंस डाल दिए थे, थोड़े से गोल्डन ब्राउन हुए थे। उसके बाद इसमें मैंने ड्राई मसाला डाल दिया, नमक डाला, हल्दी डाली, थोड़ा सा किचन किंग डाला। तो ये सारी चीज़ें मैंने इसमें डाल दी थी। और जो इलायची मैं डालती हूँ ना उससे इतनी अच्छी फ्रेगनेंस आती है। वैसे तो जो ब्लैक वाली इलायची होती है ना, ब्लैक कार्डेमम, वो डाली जाती है, बट मैं ये ग्रीन वाली डालती हूँ क्योंकि मेरे को इसकी फ्रेगनेंस बहुत अच्छी लगती है सब्ज़ी में। तो उसके बाद फिर थोड़े से अच्छे से जो अनियंस वगैरह थे वो पक चुके थे, तो मैंने इसके अंदर आलू डाल दिए थे और साथ में चंक्स डाले थे। जब चंक्स हम डालते हैं ना सब्ज़ी में तो उसको अच्छे से ना स्क्वीज़ करके डालने से जो मसाला वगैरह होता है ना वो उसको अंदर सोक कर लेती है। अदरवाइज़ अगर उसमें पानी छोड़ दो ना तो वो फिर उसके अंदर ना मसाले का फ्लेवर नहीं आ पाता। तो इसलिए चंक्स वगैरह ना ऑलवेज़ मैं उसको अच्छे से पानी से स्क्वीज़ करके फिर डालती हूँ ताकि ये मसाले को अपने अंदर खींच ले। और उसके बाद फिर राइस को मैंने थोड़ा सा इसे पाँच सात मिनट के लिए इसके अंदर डाल करके भून लिया था। और उसके बाद पानी डाल करके जितना राइस राइस होते हैं ना उसे डबल पानी में डालती हूँ, तो पानी डाल दिया था। उसके बाद राइस बन के यहाँ रेडी हो गए थे। अभी मनीष को बहुत जल्दी हो रही थी तो मैंने फटाफट बनाए थे, अभी बहुत गर्मा गर्म थे। तो ये पुलाव थे और ये सैलेड कट करा था और साथ में मैंने फ्रूट में कट करा था आज अनार और एक साथ में बनाना था। और उसके बाद फिर यहाँ पे मनीष चले गए थे। उस टाइम इतना टाइम नहीं था कि मैं साथ साथ एंगल चेंज करूँ और इधर उधर करूँ, तो मैंने इसलिए एक ही बार में मतलब ट्राईपॉड में कैमरा सेट कर दिया था, मतलब फ़ोन सेट कर दिया था। और सारा मैंने वहाँ से मतलब फ्री हो गई जब मैंने किचन से पूरा काम मैंने निपटा लिया था, मनीष को भेज दिया था। उसके बाद मैंने अपनी शक्ल दिखाई क्योंकि बहुत एकदम ना हौच पौच सी हो गई थी। मेरे को था कि आराम से बनाऊंगी पुलाव, मेरा मन तो था, रात से ही प्लानिंग थी क्योंकि बेटू के लिए मैंने मैंने सोच लिया था कि इसको पराठे ही देने हैं मॉर्निंग में कर्ड के साथ।
तो फिर मेरे को और कोई ऑप्शन था नहीं अभी कि मैं क्या बनाऊँ तो मैंने कहा पुलाव बना देती हूँ। बट थोड़ा मैं आराम से बनाती, लेकिन उन्होंने टी पीते ही एकदम से बोला कि मेरे को ना थोड़ा जल्दी निकलना है, मेरी मीटिंग है। तो मैंने बहुत फास्ट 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 मेरे को पड़ गया, वरना अदरवाइज़ वो पहले वाले टाइम पे जाते तो फिर इतना मेरे को हौच पौच नहीं होती, मैं आराम से vlog भी रिकॉर्ड करती और खाना भी बन जाता। और उसके बाद फिर यहाँ पे बेड वेड मैंने अच्छे से झाड़ दिया था, मैं आ गई थी झाड़ू वगैरह लगाने के लिए और अभी आपने बाहर देखा बालकनी कली मैंने बहुत अच्छे से क्लीन करी थी। तो ऊपर से ना बहुत सारे टॉफ़ीज़ वगैरह खा करके ना रैपर जो है वो पीछे प्लांट्स हैं ना उसके अंदर गए हुए थे, किसी ने टॉफ़ीज़ चार पांच टॉफ़ीज़ के ना रैपर खा करके फेंके हुए थे और कुछ ऐसे ही कुछ टुकड़े वुकड़े से डाल रखे थे, कुछ क्लॉथ वगैरह डाल रखा था, जैसे वो पानी में, वो पानी से बचाने के लिए ऊपर वो डालते नहीं ब्लू ब्लू कलर की शीट सी होती है, उसके भी कुछ कटिंग करके टुकड़े जैसे वो गल जाती है, तो उसके भी कुछ टुकड़े प्लांट के ऊपर गिरे हुए थे, वो सारे फिर मैं हाथ से निकाल करके मैंने मतलब क्लीन करा। तो मतलब आ जाते हैं आजकल आजकल कुछ ज़्यादा ही आने लग गए हैं, पहले नहीं आते थे। तो अभी बालकनी में ना बहुत सारी चीज़ें ऊपर से आ जाती हैं, तो मेरे को कुछ ख़ास ऐसा फ़र्क पड़ता <laughs> नहीं है क्योंकि मेरी बेटी ऑलरेडी बहुत सारे कागज़ फैला के रखती है। तो जब वो रोज़ रोज़ मैं क्लीन करती हूँ ना तो दो चार और रैपर क्लीन करने से मेरे को कुछ ख़ास स्पेशली फ़र्क पड़ता नहीं है। बट हाँ, थोड़ा पानी वानी गिरता है ना तब ज़्यादा दिक्कत हो जाती है क्योंकि ना फ्लोर स्लिपरी हो जाता है, रैपर्स वगैरह तो हम उठा सकते हैं हाथ से, कोई दिक्कत नहीं होती, बट पानी से ना जैसे कल पानी टपक गया उसी टाइम मैंने क्लीन करी थी तो उससे ना फ्लोर स्लिपरी सा हो जाता है और अंदर बाहर आने जाने, घर है अंदर बाहर आना जाना लगा रहता है, कभी बालकनी में कभी बाहर की साइड, तो पानी होता है ना तो घर पूरा कितना भी क्लीन कर लो फिर वही कीचड़ कीचड़ किच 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 पानी के पूरे छापे लग जाती हैं घर में, तो घर पूरा ख़राब सा हो जाता है। और वैसे भी रेनी सीज़न चल रहा है अभी, तो इस चीज़ की प्रॉब्लम वैसे भी बहुत ज़्यादा रहती है। तो फिर उसके बाद झाड़ू वगैरह मैंने लगा दी थी और मैं आ गई थी आज सोफ़े वगैरह को अच्छे से डीप क्लीन करने के लिए। वैसे तो मैं साथ साथ तो करती रहती हूँ, एक एक दिन छोड़ करके या मतलब एक दो दिन छोड़ करके, जैसा टाइम होता है ना उसके अकॉर्डिंग मैं काम कर लेती हूँ। तो अब जल्दी चले गए थे मनीष, तो मेरे पास आज एक्स्ट्रा टाइम था, तो फिर मैंने कहा कि आज डीप क्लीन कर लेती हूँ थोड़ा सा। सोफ़े की सारी सीट्स वगैरह हटा करके मैंने अच्छे से इसका जो मतलब सीट है पूरी सोफ़े की उसको अच्छे से क्लीन कर लिया था। ये डस्टर मैंने बोला ना बहुत ही यूज़फुल सा है, डेली डस्टिंग के लिए ना बहुत बढ़िया है ये। हल्की फुल्की डस्ट होती है ना डेली डेली जैसे हम डस्टिंग वगैरह करते हैं तो इससे रोज़ रोज़ कर लो ना तो हल्की फुल्की जो भी डेली की डस्ट होती है वो बहुत अच्छे से क्लीन हो जाती है। तो ये मेरे को बहुत सही लगता है और ये वॉशेबल भी है, तो इसको जब ये थोड़ा गंदा हो जाता है ना तो मैं इसको वॉश भी कर लेती हूँ। और उसके बाद फिर मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया था। जो भी नीचे की साइड थोड़े जाले वाले से कई बार लगने बनने लगते हैं ना वो सारे मैंने हटा दिए थे, अच्छे से क्लीन कर दिया था। और इसकी ना सीट्स भी मैंने चेंज कर दी थी। जो आगे की साइड सीट है ना, जो अभी मैं जिसके नीचे अभी मैंने कपड़ा फोल्ड करा, तो इधर की साइड सबसे ज़्यादा यूज़ होती है, तो जो सीट सबसे ज़्यादा यूज़ होती है मोस्टली ऐसा होता है ना कि हमारे बेड में जैसे दो मैट्रेस होते हैं तो एक साइड का मैट्रेस थोड़ा सा दब जाता है और एक साइड का थोड़ा नया सा रह जाता है।
तो मैंने ना वो पीछे वाली जो सीट थी उसमें कम बैठना होता है, आगे वाली सीट में मैं भी बैठती हूँ, जो भी कटिंग का काम, खाने का काम, मतलब जो भी काम होता है वो आगे वाली सीट पे ही बैठ करके हो जाता है। तो मैंने ना आप पीछे वाली जो सबसे पीछे वाली सीट थी जो इन्वर्टर की साइड रखी हुई थी उसको पीछे वाली सीट को हटा के मैंने सबसे आगे लगा दी और जो सबसे आगे एकदम बैठ गई थी सीट, होता है ना कि ज़्यादा यूज़ होने से वो गद्दी बैठ जाती है, तो वो वाली मैंने पीछे की साइड कर दी थी ताकि मतलब एकदम जो नीचे दबी हुई थी ना वो ठीक हो जाए। मतलब ठीक नहीं, थोड़ा सा ऐसे चेंज कर दी थी, मतलब जो कम यूज़ होती है ना उसको पीछे डाल दिया था क्योंकि वो बहुत ज़्यादा दब गई थी। उसके बाद सारा सोफ़ा वगैरह मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया। उसके बाद फ्रिज वगैरह की भी अच्छे से मैंने डस्टिंग वगैरह कर दी थी। रोज़ रोज़ डस्टिंग होती है ना तो बहुत ज़्यादा मेहनत करनी नहीं पड़ती। जब थोड़ा सा ज़्यादा गंदा हो जाता है ना घर तो उसके अकॉर्डिंग ना फिर मेहनत भी लगती है और टाइम भी उतना लगता है। मैं डेली डेली साथ साथ क्लीन करती रहती हूँ, डस्टिंग मैं डेली कर देती हूँ, तो बहुत ज़्यादा गंदी ना चीज़ें होती नहीं हैं। और डस्टर भी मैं साथ के साथ क्लीन करती रहती हूँ। जब मशीन वगैरह लगाती हूँ ना तो लास्ट में जब वो थोड़ा सा सर्फ वगैरह रह जाता है तो मैं वो निकाल करके इसको भी अच्छे से वॉश कर देती हूँ, तो ये भी मेरा क्लीन होता है। अगर ये गंदा होगा ना तो एक से फिर दूसरे में डस्ट मतलब क्लीन होने की जगह ना चढ़ती चली जाती है, तो उसको भी मैं फिर ऑलवेज़ क्लीन रखती हूँ साथ के साथ। और उसके बाद फिर ये कोलाज हमारा फैमिली कोलाज था, ये मैंने लास्ट बर्थडे पे बेटू के बनवाया था। मतलब ये जो फ़ोटोज़ है ना मोस्टली ये जो सेंटर में फ़ोटो है ये लास्ट बर्थडे की है बेटू के, तो तभी हमने ये भी बनवाया था। हमारी कुछ और भी पिक्चर्स थी वो भी हमने इसमें ऐड करा दी थी। और उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने कर्टन वगैरह भी अच्छे से झाड़ दिया था क्योंकि ये डस्टर मैंने वॉश करा हुआ था तो बहुत एकदम क्लीन क्लीन सा ही था, तो इससे सारे कर्टन्स वगैरह भी मैंने मतलब झाड़ दिए थे, कर्टन्स रॉड्स वगैरह भी झाड़ दी थी। कर्टन रॉड्स के ऊपर भी ना डेली डेली डस्टिंग होती नहीं है तो काफ़ी डस्टी हो जाती हैं अगर हम काफ़ी दिन के बाद करते हैं। तो ये डस्टर जब भी मैं वॉश करती हूँ ना तो वॉश करती हूँ या वॉश करने से पहले जहाँ पे ज़्यादा ज़्यादा डस्ट होती है ना वो सारी मैं क्लीन कर लेती हूँ, क्योंकि मेरे को पता होता है कि अब इसके बाद मेरे को ये वॉश करना है। और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे डोर वगैरह भी अच्छे से झाड़ दिया था क्योंकि डोर बारिश आ रही थी, अब बारिश के पानी से बारिश का पानी आता है ना कई बार तो पीछे यहाँ तक आ जाता है, तो ये गीला हो करके अच्छे से डस्ट वगैरह वैसे भी झड़ चुकी थी, इसके ऊपर ज़्यादा गंदा था नहीं, तो वो भी मैंने अच्छे साथ के साथ क्लीन कर दिया था। आज का जो वेदर था ना वैसे थोड़ी धूप सी हो रही थी जिस टाइम मैं क्लीनिंग कर रही थी, और उसके बाद मैं चली गई थी क्लीनिंग वगैरह निपटा करके मैं नहाने चली गई थी। और उसके बाद आई, मौसम एकदम सुहाना सा हो रहा था और सुबह से बहुत तेज़ गर्मी सी थी, धूप निकली हुई थी जैसे कि ये गर्मी वाली धूप होती है। उसके बाद मैं नहा करके आई, देखा बाहर और इतनी ठंडी प्यारी प्यारी हवा चल रही थी, तो मेरा मन खुश हो गया। मैंने कहा आज सुबह लग रहा था कि बेटू को लेने जाऊंगी तो गर्मी में जाना पड़ेगा, बट मौसम बहुत बढ़िया हो गया था। और मैं यहाँ नहा करके कलरफुल सी आज मैंने टी शर्ट पहनी थी, गोवा वाली टी शर्ट थी ये जो मैंने गोवा में ली थी। और उसके बाद फिर यहाँ पे मैं रेडी हो गई थी।
हेयर्स वगैरह थोड़े मैंने हाफ़ क्लच कर लिए थे क्योंकि शावर लेने के बाद ना हेयर्स में मॉइस्चर आ जाता है और फिर बांधने से ना वो एकदम चिपचिपे से हो जाते हैं, तो इसलिए मैंने ऐसे ही मतलब हाफ़ क्लच करके मैं चली गई थी बेटू को लेने के लिए। और वैसे भी गर्मी तो थी नहीं, आज का वेदर बड़ा अच्छा सा हो रहा था, बारिश भी नहीं थी और हवा भी चल रही थी। उसके बाद बेटू को लेकर के मैं घर आई और मैंने अपने लिए जो मॉर्निंग में राइस बनाए थे, अभी मेरे को मॉर्निंग वाले ही खाने पड़ते हैं क्योंकि वैसे तो राइस वगैरह हमें गर्म गरम गरम ही खाने चाहिए। एक बार राइस ठंडे हो जाते हैं ना तो वो I think बहुत ज़्यादा हेल्दी भी नहीं रहते और वो खाने भी नहीं चाहिए। बट अभी मेरे पास कोई ऑप्शन था नहीं, अभी मेरी हिम्मत नहीं होती इस टाइम कि मैं इसको लेकर के आऊँ और फिर दोबारा कुछ खाने को बनाऊँ। मतलब बना लेती हूँ बट अभी कोई मन था नहीं और राइस भी बहुत सारे बने हुए थे, तो वही मैंने अच्छे से गर्म करे और वही मैं डाल करके ले आई थी कर्ड के साथ। कर्ड के साथ मुझे राइस बहुत पसंद है, इनफैक्ट राजमा राइस से भी ज़्यादा मेरे को कर्ड राइस पसंद है। तो यहाँ बेटू और मैं कर्ड राइस खा रहे थे। उसके बाद जैसे ही हम राइस खा गए, मैं मतलब खा रहे थे अभी हम दोनों, टाइम लग जाता है, बेटू थोड़ा टाइम लगाती है, उसके बाद पहले उसको खिलाती हूँ, उसके बाद मैं खाती हूँ। उसके बाद फिर जब मैं प्लेट रखने गई देखा तो इतनी तेज़ एकदम से बारिश स्टार्ट हो गई थी। और उसके बाद फिर दोपहर का टाइम था, हम सो गए थे। मैं नहीं सोई थी, मेरी फ्रेंड का फ़ोन आ गया था, मैंने करा था, काफ़ी दिन हो गए थे तो थोड़ी सी लंबी बात हो गई थी, तब तक बेटू आज सो गई थी क्योंकि मैं फ़ोन पे लगी हुई थी, तो आज बेटू ने नैप ले ली अच्छी सी। तो फिर यहाँ पे छः बजे के आसपास का टाइम रहा होगा, साढ़े पाँच छः बजे मैं बेटू को उठा दिया था क्योंकि फिर होमवर्क वगैरह करने का टाइम हो जाता है। यहाँ पे मैं बेड से उठा करके ले आई थी क्योंकि अगर बेड पे लेटी रहती तो नींद खुलती नहीं, तो मैं बाहर लेकर के आ गई थी, बाहर मैंने बैठा दिया था। और फिर यहाँ पे मैं बेटू के लिए वो हर्शी होता है ना, मतलब बॉर्नविटा की जगह हर्शी आजकल पीती है, तो वो बना रही थी। थोड़ा सा दूध को मैंने गुनगुना करा था, उसके अंदर मीठा डाला यानी कि शुगर वगैरह डाली और थोड़ी सी हर्शी सिरप डाल दिया था। कभी कभार बॉर्नविटा पी लेती है और कभी कभार ये हर्शी सिरप पी लेती है। वैसे तो मन था बेटू का आज मैंगो शेक पीने का, बट मैंने मैंगो शेक नहीं बनाया था क्योंकि जो मैंगो थे ना वो थोड़े खट्टे खट्टे से मेरे को लग रहे थे, फिर ना खट्टे मैंगो का दूध मेरे को सही नहीं लगता बनाना। मैंने बोला कि कल बना दूँगी आपको, आज आप हर्शी ही पी लो। तो उसके लिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा नॉर्मल लुक वार्म सा मिल्क होता है ना वो बना करके ले आई थी। शाम के टाइम पिला देती हूँ, नहीं तो फिर रात को खाना भी हो जाता है, फिर उसके बाद दूध पीती है, मतलब खाना इतने परेशान कर करके खाती है, उसके बाद फिर दूध दूँगी तो फिर रोने ही लगेगी, तो इसलिए फिर मैं शाम को सो के उठती है ना तब पिला देती हूँ। और उसके बाद देखो आज मैंने भी कलरफुल सी टी शर्ट पहनी है, बेटू ने भी, हम सबने आज ट्विनिंग करी है। इनफैक्ट जो मेरे हैंड में एक पेन है ना वो भी ये कलरफुल सा है, सेम उसमें भी इतने ही कलर्स हैं जितने हमारी टी शर्ट्स में। ये तीनों चीज़ें ना हमने गोवा से ली थी, जब गोवा गए थे ना लास्ट मंथ, तो बेटू ने और मैंने ये वाली सेम टी शर्ट ट्विनिंग करने के लिए ली थी। तो आज हम दोनों ने ट्विनिंग करी हुई थी। और हमारा साथ हमारा जो पेन है ना, ये भी हमने गोवा से ही लिया था, पेन भी ये बेटू ने लिया था। इसमें सिक्स कलर्स के पेन है, अलग अलग कलर्स के, रेड Blue, purple, pink, green, black, ये सारे कलर्स के इसके अंदर मतलब रिफिल्स हैं। तो तीन छः तरह से चलता है ये, छः कलर के इसमें पेन है। तो हमारी टी शर्ट्स में भी ऑल ऑलमोस्ट इतने ही कलर्स हैं। तो हम तीनों की ना मतलब तीनों का कलर जो था वो मैच कर रहा था। और उसके बाद बेटू वहाँ पे पढ़ रही थी, उसको थोड़ा वर्क वगैरह मैं दे करके समझा करके आ गई थी। मैथ्स के कुछ क्वेश्चंस थे वो सॉल्व करने के लिए दे देकर आ गई थी। उसके बाद वहाँ बैठ के मैंने आलू वगैरह छील लिए थे। फिर बेटू बीच बीच में ना कुछ कुछ पूछ रही थी, तो फिर मैं आलू वगैरह वॉश करके मैंने कहा इसके साथ बैठ के ही कट कर लेती हूँ। जो मैंने इसको क्वेश्चंस वगैरह दिए थे वो सब इसने सॉल्व कर दिए थे और सारे ठीक करे थे। तो फिर वही साथ में ही बैठ करके मैं कर रही थी, क्योंकि बार बार पूछती थी तो मेरे को भी मतलब इसको उठ उठ के मेरे पास आना पड़ रहा था। तो मैंने कहा बेटर है कि मैं ही उठ करके आ जाती हूँ। उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने सब्ज़ी बनने के लिए रख दी थी और आलू ही बना रही थी मैं। कुछ समझ ही नहीं आता यार, हर चीज़ में प्यूरी लगती है और टमाटर इतने ज़्यादा महंगे हो रखे हैं कि एक दिन में एक पाव टमाटर तो बहुत आराम से लग ही जाते हैं। अगर ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाओ या दो टाइम सब्ज़ी बनाओगे तो बहुत मतलब एक पाव से ज़्यादा ही लग जाते हैं। तो फिर मेरे को समझ नहीं आता आजकल क्या बनाऊँ बिना टमाटर के। तो फिर मेरी फ्रेंड है ना इशिता मीशू vlog, उसने ही मेरे को ये रेसिपी बताई थी कि तुम ना बिना टमाटर के ये आलू इस तरह के बना सकती हो और सिर्फ अनियंस वगैरह, मतलब जैसे जैसे उसने बताया ना मैंने वैसे वैसे बनाए थे और बहुत बढ़िया बन गए थे। अभी क्योंकि बनने के बाद ऑब्वियसली मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ तो काफ़ी अच्छे बने थे आलू। और thankyou बोलूँगी मेरे टमाटर का खर्चा बचाने के लिए, thank you so much. और फिर इसके अंदर ना मैंने थोड़ी सी मिर्ची ऐसे लंबी लंबी काट करके डाली थी, क्योंकि मनीष को ना ऐसे फ्राई करी हुई मिर्ची काफ़ी अच्छी लगती है, मोस्टली सब्जियों में मैं ऐसे डालती हूँ। सिंपल तरह से ही थी रेसिपी। थोड़ा सा ऑयल लिया था, ऑयल थोड़ा सा उसने ज़्यादा डालने के लिए बोला था, बट मैंने बहुत ज़्यादा डाला नहीं था क्योंकि फिर वो मतलब मनीष खाएंगे नहीं, और तो मैंने थोड़ा सा कम डाला था। मैंने उसमें बोला था कि पानी ना डालना पड़े इतना ऑयल डाल देना, बट मेरे को लगा मतलब मेरे को था कि थोड़ा सा एक आधा बूंद अगर चिपकने लगे ना तो पानी डाल दूँगी, तो इसलिए मैंने थोड़ा ही ऑयल डाला था क्योंकि आलू भी बहुत कम थे। तो उसके अंदर मैंने जीरा डाला, थोड़ी सी हींग डाली, क्योंकि आलू के अंदर थोड़ी सी हींग डाल देती हूँ, आलू में, दाल में और कुछ कुछ सब्जियों में मैं डाल देती हूँ। और यहाँ पे मैं नमक और हल्दी रिफ़िल कर रही थी। जो हल्दी थी वो मम्मी ने ही भेजी थी, मतलब देहरादून वाली मम्मी, यानी कि मेरी मदर इन लॉ। तो घर की हल्दी थी वो सब ख़त्म हो गई थी इसके अंदर, तो मैंने रिफ़िल करी थी। और रेसिपी में वही था सिंपल, उसमें मैंने अनियंस डाले थे और वही सूखे मसाले डाले थे और यहाँ पे मेरी सब्ज़ी बन के रेडी हो गई थी। मतलब आलू मैंने इसके अंदर डाल दिए थे, अभी आलू पकेंगे इसके अंदर, तब तक मैंने इसको यहाँ पे ढक के रख दिया। और यहाँ पे मैं बर्तन वगैरह वॉश करने के लिए आ गई थी। बर्तन थोड़े से ही थे, टिफ़िन वगैरह थे और बेटू का टिफ़िन वगैरह था और दोपहर के थोड़े बहुत बर्तन थे। मैंने कहा साथ के साथ वॉश कर देती हूँ, नहीं तो फिर रात को मनीष का भी टिफ़िन हो जाता है, फिर रात को डिनर के भी बर्तन हो जाते हैं, तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है और गर्मी लगने लगती है किचन में ज़्यादा देर खड़े होने से।
बारिश कितनी भी ज़्यादा हो जाए लेकिन किचन वगैरह में काम करने से गर्मी तो लगती ही लगती है। तो वही सब मैंने कहा साथ के साथ थोड़े थोड़े करके क्लीन कर देती हूँ। और बेटू का जो ये टिफ़िन है ना, इसकी ये जो बीच में रबड़ डली होती है जो मतलब लीक ना हो टिफ़िन, तो इसको मैं ना एक से दूसरे दिन निकाल करके वॉश कर देती हूँ, नहीं तो इसके अंदर ना फिर ऑयल और पुरानी सब्ज़ी जो पहले वाली होती है वो फंसी रह जाती है, तो वो बिल्कुल भी हाइजीन भी नहीं लगता और अच्छा भी नहीं लगता मुझे, मतलब थोड़ा सा मन ख़राब सा होता है, तो इसलिए मैं इसको साथ साथ निकाल करके वॉश करती रहती हूँ। तो वो मैंने अच्छे से सब वॉश वॉश कर दिया था, बर्तन वगैरह क्लीन हो गए थे मेरे। और उसके बाद देखो बाहर आई तो मेरी बेटी ने ये डी आई वाई रिंग बना रखी थी, कितनी सुंदर लग रही थी ना। और पहन करके पहले खुद दिखाई, लेकिन इसने ये मेरे लिए रिंग बनाई थी, मेरे लिए तो बहुत कुछ बनाती रहती है, कभी कार्ड कभी कुछ, तो कितनी प्यारी लग रही थी। तो बस यही था मेरा आज का vlog. आई होप आपको ये vlog अच्छा लगा होगा। अगर ये आपको vlog अच्छा लगे तो इसको लाइक share एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। Bye bye.